एक बार फिर से मेरे किचन में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो जो लोग कचौड़ी पकौड़े खाने के बहुत शौकीन है ना तो उनके लिए ये रेसिपी बहुत ही अच्छी है। गेहूँ के आटे से बनी है और कोई गेस्ट आए तो भी आप बड़े मन करके इसे बना सकते हैं। तो ये मैंने देखिए दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया है, सिर्फ सिर्फ दो कटोरी गेहूँ का आटा। और इसमें डाल रही हूँ मैं नमक, साथ में हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा, यानी one fourth teaspoon baking soda डालना है। फिर डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा ऑयल मोयन के लिए। और ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनती है। और साथ में एक चम्मच भर के हम इसमें तिल डाल रहे हैं, अगर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह आप अजवाइन भी डाल सकते हैं। साथ में हरा धनिया डाल रहे हैं और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे सारी चीज़ें इक्वली पूरे आटे के अंदर मिल जाएं। और फिर हम इसे रूम टेम्परेचर वाले पानी से गूंधेंगे, यानी हमें इसे ठंडा गर्म कोई पानी नहीं लेना है, रूम टेम्परेचर पे बस पानी लेना है। और बस इसका टाइट सा एक डो लगाएंगे, जैसे पूरी का लगाते हैं वैसे लगाना है, थोड़ा टाइट ही डो रखना है। तो बस डो लग चुका है, इसे ढक के थोड़ी देर रेस्ट के लिए रख देते हैं जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और यहाँ हम कढ़ाई में डाल लेंगे थोड़ा सा ऑयल, यानी दो चम्मच मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। और इसमें डालेंगे हम जीरा, गर्म हो जाने के बाद ऑयल, और डाला है मैंने अदरक, ग्रेटेड अदरक डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली, यानी एक छोटा चम्मच हल्दी। और अब इसमें डालेंगे हम ये कसे हुए आलू, ये उबले और कसे हुए आलू हैं जिन्हें कि मैंने मसाले में डाल दिया। और इसके ऊपर से हम डालेंगे लाल मिर्च, वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। हरा धनिया डालेंगे दो चम्मच, साथ में ही भुना जीरा पाउडर डाल रही हूँ मैं ये। और इसके बाद मैं डाल रही हूँ चाट मसाला, इसकी जगह आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ में गरम मसाला ऐड करेंगे, थोड़ा सा नमक, यानी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और अब हरा धनिया डाल देते हैं जो कि इसमें बहुत अच्छा टेस्ट लेके आता है। और हरा धनिया मुझे तो अब बहुत पसंद है, बचपन में तो मुझे बहुत बुरा लगता था ये। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हरा धनिया जब भी कभी पड़ जाता था ना सब्जी में तो बस मैं खाना नहीं खाती थी, लेकिन अब मुझे उतना ही ज़्यादा ये पसंद है। और अब इसके मैंने जो आटा गूंदा था उसके दो पार्ट कर लिए, यानी दो लोई बना ली है बड़ी बड़ी। अब हम इसको बेलेंगे, वो भी रेक्टेंगुलर शेप में हमें इसे बेलना है। और थोड़ा सा शेप देने के लिए मैं इसके जो एजेस हैं उनको कट कर देती हूँ। और ये देखिए अब बड़े अच्छे से शेप में ये आ गया है। और अब हमें इसके ऊपर ना फिलिंग लगानी है अपनी, तो बस फिलिंग लगा लेते हैं हम इसमें। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी और बहुत हेल्दी अच्छी रेसिपी है, गेहूं के आटे से बन रही है। तो जो लोग मैदा अवॉइड करते हैं उनके लिए तो ये बहुत ही अच्छी है। तो बस इसको फोल्ड करेंगे, एक साइड से फोल्ड कराएं, अब बस दूसरे साइड को उठा के इस इसको भी फोल्ड कर देंगे। तो भाई ये अब बहुत आपको अच्छा लगेगा जब जाड़े आएंगे और इस तरीके का आपके यहाँ अगर कोई गेस्ट है तो आप नाश्ता बना के फटाफट खिला सकते हैं। और इसके हम ऐसे पीसेस कर लेंगे बराबर के।
जो कि बहुत ही आसानी से देखिए बनाए, कोई इसमें मतलब ज़्यादा मेहनत नहीं है और फटाफट बन जाएगा। तो ये मैंने पीस बना लिए, बस ये इस तरीके से हम हाथ से इसे पुश कर देंगे और थोड़ा सा हमें इसे पतला ही रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे, तो इसलिए मैं हाथ से इसको अच्छे से प्रेस कर दे रही हूँ। और आप दोनों हाथों से भी इसे मतलब रख के बीच में हथेली पे भी प्रेस कर सकते हैं। और आप इसको बेक भी कर सकते हैं, यानी माइक्रोवेव में बेक भी कर सकते हैं या फिर एयर फ्रायर में भी कर सकते हैं। तो आप कैसे भी इसको कर सकते हैं और इसको एक बॉक्स में बंद करके रख भी सकते हैं एक से दो दिन के लिए और सेक सकते हैं जब भी आपकी मर्ज़ी करे। तो मैं इसे यहाँ सेलो फ्राई कर रही हूँ, जिससे कि इसका टेस्ट जो है ना बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगा। तो आप इस तरीके से, और मैंने इसके ऊपर ना तिल कोट कर दिए जिससे कि ये बहुत ही सुंदर दिखे और तिल का जो टेस्ट आता है वो भी बहुत अच्छा आता है। तो मैंने इस बाद में बनाने के थोड़े से तिल डाले और उसको उसी के ऊपर प्रेस कर दिया तिल के ऊपर, तो इसके ऊपर अच्छे से चिपक गए थे। हालांकि तिल हमने पहले भी डाले थे। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी यम्मी कचौड़ी पकौड़ी सब कुछ फेल है इसके आगे। और एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ये ज़रूर करिएगा, भूलिएगा मत। तो ओके फ्रेंड्स, टेक केयर, खाए पिए, एंजॉय करें।